हेलो गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स तो हमारा टॉपिक चल रहा था बेटा balance the redox reaction redox reactions को बैलेंस करने का। तो और हम कर रहे थे आयन इलेक्ट्रॉन मेथड से। ठीक है बेटा आयन इलेक्ट्रॉन मेथड से कर रहे थे और एसिडिक मीडियम वाला हमने कर लिया था। आज हम करेंगे फॉर बेसिक मीडियम कि अगर कोई रिएक्शन जो है वो बेसिक मीडियम में आ जाए तो किस तरीके से हम ओ OH या वाटर की एडिशन करते हैं। तो करते हैं बेटा एक लास्ट है बैलेंस द इक्वेशंस का। तो इक्वेशंस है बेटा आपके पास C L two plus O H negative C L one negative plus C L O three one negative ऐसी इक्वेशन दी है आपके पास तो कैसे करेंगे हम? आपको पता है बेटा इसके लिए मैंने आपको तीन रूल बताए थे, वो तीन ट्रिकी रूल थे। कौन कौन सा था? एटम, चार्ज और इलेक्ट्रॉन। ए सी ई ये तीन थे। एटम, चार्ज और इलेक्ट्रॉन, ये बैलेंस करने हैं। तो देखो बेटा, पहले सबसे पहले क्या करेंगे, हम ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे, ज़ीरो आएगी, ओ एच है वही माइनस है, सी एल है ये वही माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट है, यहाँ क्लोरीन की माइनस टू सिक्स है, माइनस वन है, ये आ जाएगी प्लस फाइव, ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेना बेटा, ये प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी। अब यहाँ देखते हैं बेटा ऑक्सीडेशन और रिडक्शन कहाँ हो रही है, तो ये सी एल टू से ये जा रहा है सी एल नेगेटिव, तो ज़ीरो से माइनस वन जा रहा है बेटा, यहाँ ये रिडक्शन हो रही है, ठीक है। और बाकी ऑक्सीजन तो ये सारा सेम है, यहीं से ये सी एल टू से यहाँ सी एल फाइव की तरफ जा रहे हैं बेटा, तो यहाँ ज़ीरो से प्लस फाइव जा रहा है, इसका मतलब ऑक्सीडेशन आ रही है। अब ऐसा है, ये जो सी एल टू है ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी है और रिड्यूसिंग, मतलब it act as both oxidising and reducing agent, ये दोनों का काम कर रहा है। अच्छा ठीक है, उसके लिए उसके बाद क्या बताया था मैंने, हाफ सेल रिएक्शन लिखनी है बेटा। तो हाफ सेल रिएक्शन कौन सी है, ऑक्सीडेशन की, ठीक है। ऑक्सीडेशन की क्या है, C L two C L O three one negative. Half cell बेटा रिडक्शन की, reduction half cell C L two C L one negative. अब वही स्टेप्स का काम करते हैं बेटा, अब वही आता है स्टेप फर्स्ट। तो फर्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, ए बैलेंसिंग द एटम, एटम को बैलेंस करना, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन हाफ सेल का C L two plus C L C L O three one negative. इसमें बेटा क्लोरीन टू क्लोरीन है, यहाँ क्लोरीन वन है, टू लगा दिया, ठीक है। सी एल टू था और प्लस साथ में ये ओ एच है, ओ एच नेगेटिव। अब यहाँ क्लोरीन कितने हैं बेटा, दो क्लोरीन है, दो क्लोरीन है। ऑक्सीजन यहाँ कितने हो गए, three into two six oxygen हो गए, और यहाँ ऑक्सीजन वन है। हाइड्रोजन देखा जाए तो हाइड्रोजन यहाँ वन है, यहाँ हाइड्रोजन एक भी नहीं है, ठीक है। अब क्या कर सकते हैं हम, हम यहाँ ओ एच है, यहाँ पर एडिशन कर दो बेटा, ये हमने एटम की कर रहे हैं तो ये एडिशन कर दो, हम वहाँ वाटर की देख लेते हैं। अब देखो ना ऑक्सीजन कितने हो गए, छः और एक सात हो गए। अगर यहाँ हम सिक्स से मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ पर देखो ऑक्सीजन हो जाते हैं सिक्स और सिक्स ट्वेल्व हो जाते हैं, ठीक है। और हाइड्रोजन अगर हम देखते हैं तो हाइड्रोजन यहाँ पर सिक्स हाइड्रोजन है, six into two twelve hydrogen है, तो इसको ट्वेल्व से कर दो। अब देखो बेटा twelve oxygen, six plus six oxygen, twelve hydrogen, twelve hydrogen, two chlorine, two chlorine, ये बैलेंस हो गया, एटम बैलेंस हो, बैलेंस हो गए सारे। अब उसके बाद आता है स्टेप टू। अब हमने बैलेंस क्या करना है, चार्ज, चार्ज को बैलेंस करना है। रिएक्शंस हम वही लिखेंगे, सी एल टू है और इसका एटम को हमने बैलेंस कर दिया ट्वेल्व है, इसका भी एटम को हम बैलेंस करेंगे बेटा, तो अब यही कर देंगे, सी एल टू है और सी एल नेगेटिव है, यहाँ टू क्लोरीन आ जाएगा, ठीक है। इसका बैलेंस यही है, ये लो, ये ऑक्सीडेशन का C L two, C L negative, ये टू। अच्छा ये हो गया। अब चार्ज है तो चार्ज देखो बेटा, यहाँ पर सी एल के ऊपर माइनस वन है तो उसके अंदर टू सी एल है, ये टू नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पर ये तो ज़ीरो है, तो ये क्या करोगे, यहाँ यहाँ टू इलेक्ट्रॉन लगा लो बेटा। अब देखो चार्ज बैलेंस हो गया, टू इलेक्ट्रॉन यहाँ पे है, टू नेगेटिव चार्ज यहाँ पे है, दो टू नेगेटिव यहाँ पे है, चार्ज बैलेंस हो गया इस केस में। अब सेकंड दूसरे में करना हमने twelve O H negative plus C L two और Two C L O three one negative plus six H two O, ये अपने पास है। इसमें बेटा चार्ज देखो, इसमें चार्ज हम बैलेंस करेंगे। यहाँ पर तो ठीक है, दो टू इलेक्ट्रॉन यहाँ पे है, टू माइनस टू माइनस यहाँ पे, ठीक हो गया। अब यहाँ पर चार्ज है, कितना चार्ज होगा, ट्वेल्व ओ एच यहाँ है, बारह ट्वेल्व, तो बारह नेगेटिव चार्ज यहाँ पे है और ये ज़ीरो है, तो इसका मतलब ट्वेल्व यहाँ आ गया। यहाँ बेटा टू क्लोरीन है, C L O three one negative है तो टू नेगेटिव यहाँ पे है और बाकी है ही नहीं, ये न्यूट्रल है। फिर देखो एक बार बेटा, twelve O H negative, O H में माइनस वन चार्ज है तो माइनस वन कितने हैं, ट्वेल्व हैं, तो इट मीन्स वन यहाँ पर ट्वेल्व चार्ज है, वो भी नेगेटिव चार्ज है। और यहाँ पर देखें बेटा C L O three one negative एक है लेकिन टू लगे हैं, तो इसका मतलब two C L O three one negative, इसका मतलब टू नेगेटिव चार्ज है। अब हमें कितना चाहिए, ट्वेल्व नेगेटिव चाहिए, तो प्लस दस इलेक्ट्रॉन ऐड कर दो बेटा। देखो कितना चार्ज हुआ, वन नेगेटिव था लेकिन टू था, टू सी एल ओ थ्री है तो इसका मतलब टू हो गए, टू नेगेटिव ये हो गए, प्लस टेन इलेक्ट्रॉन हो गए, ट्वेल्व नेगेटिव चार्ज हो गया। और यहाँ पर ओ एच नेगेटिव है, वन है, ट्वेल्व है, पर ट्वेल्व ट्वेल्व चार्ज क्लियर हो गया, बैलेंस हो गया चार्ज। अब स्टेप थ्री है बेटा, बैलेंस इलेक्ट्रॉन। अब इलेक्ट्रॉन्स को बैलेंस करना हमने, तो देखो इलेक्ट्रॉन को बैलेंस करेंगे तो कैसे है, टू इलेक्ट्रॉन है प्लस सी एल टू और two C L negative. Second है बेटा twelve O H negative plus C L two, two C L O three one negative plus six H two O और प्लस टेन इलेक्ट्रॉन है, एक टेन इलेक्ट्रॉन है। यहाँ पर बेटा टू इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पर टेन है। इनको टेन बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस इक्वेशन को फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ऐसा करेंगे तो यहाँ फाइव के यहाँ बन जाएंगे बेटा, ये आ जाएंगे टेन इलेक्ट्रॉन, यहाँ फाइव सी एल टू और यहाँ हो जाएगा टेन सी एल नेगेटिव। इस इक्वेशन को मैं यहाँ लिख देता हूँ। टू इलेक्ट्रॉन थे, five into two ten electron plus five C L two और ये five into two ten C L negative. अब इन दोनों को कर दो यहाँ पे, यहाँ टेन इलेक्ट्रॉन बेटा, टेन इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो गए, ठीक है। अब ट्वेल्व ओ एच नेगेटिव है plus one C L two ये है बेटा और फाइव सी एल टू ये है, ये कितना हो गया, ये हो गया सिक्स सी एल टू। उसके बाद बेटा two C L O three, two C L O three one negative plus ten C L negative plus six H two. ठीक है, ये बन गए बेटा आपके पास सिक्स एच टू। ये इक्वेशन बैलेंस है और हम हम देख रहे हैं कि ट्वेल्व ओ एच नेगेटिव है यहाँ, तो ओ एच नेगेटिव के कारण ये कौन सी इक्वेशन है ये बेटा, ये बेसिक मीडियम है, ये बेसिक मीडियम है, ये इक्वेशन बैलेंस हुई। तो इस तरीके से हम बेसिक मीडियम की भी हम इक्वेशन रिएक्शन रेडॉक्स रिएक्शन है वो बैलेंस कर सकते हैं इस मेथड से। अब एक और आपका, एक और आपका डायरेक्ट मेथड है, मेथड है बेटा, उस मेथड से भी आप सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन वो मेथड है, वो मेथड जो है वो कॉम्प्लिकेटेड केस के केस में ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं है। अब देखो कैसे वो भी एक आपको मैं शॉर्टकट मेथड में बता देता हूँ, और बेसिक मीडियम का ही है लेकिन वो कॉम्प्लिकेटेड इक्वेशंस के लिए नहीं, नहीं है इतना। ये देखो M N O four negative plus B R negative M N O two plus B R O three negative, ये इक्वेशन है बेटा आपके पास। इस इक्वेशन को अगर आपने सॉल्व करना हो तो कैसे करेंगे, देखो मैं इसको डायरेक्ट यहाँ से बताता हूँ। पहले तो हमने क्या करना है बेटा, इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो, प्लस सेवन है, बी आर तो ये तो ऑलरेडी माइनस वन लिखा है, M N O two negative है तो टू माइनस फोर मतलब प्लस फोर आएगा, ये प्लस फाइव आ जाएगा और ये माइनस है। अब देखो मैंगनीज है बेटा, ये मैंगनीज प्लस सेवन से ये प्लस फोर की तरफ जा रहा है, तो इसका मतलब है रिड्यूस हुए, रिडक्शन होगी। ठीक, कितने के कितना डिक्रीज कर रहा है बेटा ये, सेवन से फोर, ये थ्री, तीन डिक्रीज कर रहा है। यहाँ ब्रोमीन की बात करते हैं बेटा, ये ब्रोमीन है, ये आपका माइनस वन से फाइव की तरफ जा रहा है, तो इसका मतलब है इसमें कितने इंक्रीज, सिक्स इंक्रीज कर रहा है। माइनस वन जीरो इंक्लूड करके फाइव तक काउंट करोगे तो सिक्स आएगा, सिक्स नंबर आएगा, सिक्स इंक्रीज कर रहे हैं।
अब ये सिक्स है, ये थ्री है। अब क्या था? वो आपको सबसे पहले मैंने ऑक्सीडेशन नंबर मेथड में बताया था, सिक्स है, थ्री है, इन दोनों को बराबर इक्वल करना है तो बेटा क्या करोगे हम? इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, ये भी सिक्स हो जाएगा। तो क्या करना है आपने, इस मैंगनीज को टू, मैंगनीज मैंगनीज, ये ये वाला, ये जो जो टर्म आपकी आ रही है, ये डिक्रीज वाली, इसमें आपने टू से मल्टीप्लाई कर देना तो क्या बन जाएगा ये two M N O four one negative plus B R negative, बाकी नहीं अपने डिस्टर्ब करने हैं एम एन ओ टू, तो ये भी two plus B R O three one negative, ठीक है। अब बैलेंस करना हमने ऑक्सीजन एटम को, बाकी तो हमारे सारे बैलेंस है, ऑक्सीजन एटम को बैलेंस करना है। देख लो एम एन टू है, एम एन टू है, ऑक्सीजन एटम नहीं है थोड़ा, ऑक्सीजन एटम को करना है by adding water, water add कर दो, क्या बन जाएगा बेटा two M N O four one negative plus B R negative, और ये आ गया two M N O two plus B R O three negative. अब देखो यहाँ पर ऑक्सीजन एट है और यहाँ पर ऑक्सीजन फोर है और फोर और थ्री सेवन है, इसका मतलब प्लस एच टू ओ, एक ऑक्सीजन ऐड कर दिया, ठीक है, हो गया। अब इसके बाद हमने बैलेंस करना है बेटा हाइड्रोजन एटम को, और बाई एडिंग यहाँ पर हमने ओ एच नेगेटिव या एच टू ओ ऐड करना है, क्योंकि because it is in basic medium, तो इसको हम ओ एच नेगेटिव ऐड करके करेंगे। तो देखो क्या बना आपके पास, हमारे पास था two M N O four one negative plus B R one negative, two M N O two plus B R O three one negative और प्लस एच टू ओ, ये था, ठीक है। अब हाइड्रोजन का हम केस देखते हैं, यहाँ पर हाइड्रोजन टू है, ठीक है, यहाँ पर हाइड्रोजन आपका टू है और यहाँ पर हाइड्रोजन है ही नहीं। अगर मैं यहाँ वाटर ऐड कर लूँ, सपोज कर लो मैंने एच टू ओ ऐड कर लिया, तो हाइड्रोजन तो टू हो गया, लेकिन एक ऑक्सीजन एक्स्ट्रा आ रहा है, ठीक है, एक ऑक्सीजन एक्स्ट्रा बन रहा है यहाँ, और यहाँ ऑक्सीजन देखो कितने हैं, आठ हैं, तो ये और ये नाइन हो गए। तो इसका मतलब अगर यहाँ ओ एच ऐड किया हमने, एच टू ओ हमने यहाँ ऐड कर लिया था, तो इट मीन्स यहाँ पर एक term O H negative add कर लो। ऐड करने पर क्या होगा, यहाँ पर टू नेगेटिव कर लेंगे तो देखो ये सारा क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर एट है, एट है, और ये आपका टू, ये टू वाटर लग गए, टेन हो गए, और यहाँ पर आपके फोर है बेटा, थ्री सेवन और एट और ये टेन, ये क्लियर हो गया, ठीक है, ये सारे के सारे बैलेंस हो गए अब।
अब इनको हमने इक्वेशंस में लिखना है तो कैसे लिख सकते हैं ये? ये बना हमारे पास equation two M N O four one negative plus B R negative plus two H two O यहाँ पे रहा वन एच टू ओ, यहाँ पे इसको माइनस करेंगे, ये बन गया आपका वन एच टू ओ और रिएक्शन आपका two M N O two plus B R O three one negative और plus two O H negative. ये इक्वेशन बैलेंस है, ये इक्वेशन बनी आपकी। तो इस तरीके से हम इस मेथड से भी इक्वेशन इसको बैलेंस कर सकते हैं। लेकिन ये जो मेथड था आपका, ये तीन रूट का है। यहाँ पर आपको सिंपल है, जैसे मर्जी कॉम्प्लिकेटेड को रिएक्शन हो, एटम, चार्ज और इलेक्ट्रॉन, ये तीन चीज़ें आपने बैलेंस करनी है। तो ये था बेटा आपका रेडॉक्स रिएक्शंस। जितना जो बैलेंस करने के लिए था, ऑक्सीडेशन नंबर निकालने के लिए था, आयन ऑक्सीडेशन मेथड्स के लिए था, वो सारी टर्म जो है वो मैंने आपको बता दी। Good bye, take care, keep watching.